आठ दस मिनट का अगर आपका वीडियो है, एक मिनट इससे रिलेटेड बात कर लिया, बाकी आपका लाइफस्टाइल व्लॉग रह गया। तो व्लॉग में भी आप ट्रेंडिंग टॉपिक को भी अटैच कर सकते हो, इंक्लूड कर सकते हो। हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत। सो दोस्तों, आज के दिनों में सबके पास एक व्लॉग चैनल जरूर है। लाइक जैसे कि मैं टेक चैनल मेरा है जिसमें आप ये वीडियो देख रहे हो, लेकिन मेरा एक व्लॉग चैनल भी है जहां पर मैं डेली लाइफस्टाइल vlogs अपलोड करता हूं। दोस्तों, अभी व्लॉग इसलिए सब कोई बना रहे हैं क्योंकि व्लॉग का ट्रेंडिंग भी है, व्लॉग का एक अलग ट्रेंड है, व्लॉग्स में अच्छा खासा व्यूज़ है। तो अगर आप भी व्लॉगिंग करते हो तो दोस्तों आप लोग देखते होंगे कि काफ़ी सारे मेरे ऐसे भी यूट्यूबर्स हैं, ऐसे मेरे सब्सक्राइबर्स हैं जिन लोगों ने काफ़ी व्लॉग्स अपलोड कर दिया बट अभी तक कोई भी व्लॉग वायरल नहीं हुआ। तो दोस्तों कुछ ना कुछ कमी आपके व्लॉग में होगा। तो आज की इस वीडियो में मैं दोस्तों आप लोगों को बताऊंगा कि आप कैसे एक बेहतर व्लॉग बना सकते हो। आखिर व्लॉग बनाने के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए जिससे हम एक अच्छा व्लॉग बना सकते हैं और वो व्लॉग वायरल भी हो सकता है। तो काफ़ी कुछ मैं आप लोगों के साथ आज की इस वीडियो में टिप्स शेयर करने वाला हूं अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक। चार पाँच साल का एक्सपीरियंस है मेरा, तो आप लोगों को कुछ टिप्स मैं दूंगा कि आपको एक अच्छा व्लॉग बनाने के लिए क्या-क्या करना होता है। तो आप लोग एंड तक वीडियो को देखना एंड चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना, आपको आगे भी यूट्यूब से रिलेटेड ऐसी वीडियो मिलती रहेगी। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमें व्लॉगिंग करने के लिए सबसे पहले हमारे दिमाग में जो एक डाउट आता है, वो मन में जो डाउट आता है वो आता है कि इक्विपमेंट को लेकर के आखिर व्लॉग बनाने के लिए हमें क्या चीज़ लेना होगा। कैमरा सही रहेगा, फोन सही रहेगा कि गोप्रो सही रहेगा, मतलब काफ़ी सारा डाउट्स हमारे दिमाग में रहता है। तो दोस्तों इस वाले डाउट को क्लियर करूंगा मैं अपना एग्जांपल देकर के कि मैं आखिर कैसे व्लॉग बनाता हूं। अगर आप मेरे व्लॉग चैनल को फॉलो करते हो, अगर नहीं करते हो तो कर लेना, manoj dey vlogs मेरा यूट्यूब चैनल है। तो मैं क्या यूज़ करता हूं और आपको क्या यूज़ करना चाहिए वो मैं बता रहा हूं। दोस्तों आज के डेट पे इस टाइम पे मेरे पास हर वो साधन है जिससे मैं व्लॉग कर सकता हूँ। लाइक सबसे पहला मेरे पास कैमरा भी है डीएसएलआर, दूसरा मेरे पास गोप्रो भी है, ठीक है, थर्ड मेरे पास आईफोन भी है। तो इतने सारे मेरे पास ऑप्शन है। और कैमरा में मेरे पास वाइड एंगल लेंस भी है जो कि व्लॉग्स में यूज किया जाता है। तो मेरे पास सारे ऑप्शन है, लेकिन दोस्तों मैं यूज पता है क्या करता हूँ व्लॉग बनाने के लिए, ये वाला चीज जो कि बोलते हैं फोन। आईफोन मत पढ़ो इसको, स्मार्टफोन पढ़ो। अगर आपके पास एक स्मार्टफोन है तो दोस्तों आप उससे अच्छा खासा व्लॉग बना सकते हो, आपकी कुछ भी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास सब कुछ रहते हुए भी मैं फ़ोन से ही व्लॉग्स बनाता हूँ। रीज़न ये है कि फ़ोन का जो मैं क्वालिटी मैंने देखा वो मुझे इन सारे चीज़ों में क्वालिटी नहीं मिलता। हाँ, कैमरा में वो क्वालिटी मिलता है, काफ़ी बेहतर क्वालिटी मिलता है, लेकिन कैमरा एक बहुत बड़ा सा इक्विपमेंट हो जाता है जिसको ले करके घूमना और पब्लिक प्लेस में व्लॉग करना काफ़ी ज़्यादा जो है मेहनत का काम है एक तरह से बोलोगे तो भारी भरकम रहता है, हाथ आपका पेन होने लगेगा। इससे अच्छा सबसे कॉम्पैक्ट साइज में आपका स्मार्टफोन होता है जिससे आप व्लॉग बना सकते हो। और आपका कैमरा अगर पंद्रह हज़ार के रेंज का कोई भी आपके पास फ़ोन है तो आपका उस फ़ोन का कैमरा क्वालिटी काफ़ी बेहतर होता है, नो डाउट आप उससे आराम से व्लॉग बना सकते हो। आप दोस्तों एक और डाउट रहता है कि क्या हमें MIC यूज करना पड़ता है vlogs बनाने के लिए। तो दोस्तों देखिए, मैं कोई भी MIC यूज नहीं करता।
मेरा जो फ़ोन में जो MIC है मैं उसी से vlogs बनाता हूँ, मैं कोई भी एक्सटर्नल MIC यूज़ नहीं करता vlog बनाने के लिए। आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो, लेकिन ज़रूरत नहीं है मुझे जहाँ तक लग रहा है। आपका अच्छा खासा ऑडियो क्वालिटी आ जाएगा vlog में सिर्फ स्मार्टफोन से ही, लेकिन कुछ कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, वो मैं आगे बताऊंगा। अगर आपको इनकेस MIC यूज़ करना है तो आप एक बोया का MIC आता है सात सौ आठ सौ रुपये का, जिसको आप यूज कर सकते हो, या फिर बोया का ही एक आता है शॉटगन MIC, जिसको आप यूज कर सकते हो। सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर के परचेज भी कर सकते हो। तो ये दोस्तों पहला डाउट मैंने क्लियर किया कि इक्विपमेंट में आपको क्या जरूरत है। तो अगर आपके पास एक फ़ोन है तो आप आराम से व्लॉगिंग कर सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं कि vlog बनाने के कुछ टिप्स के बारे में। सबसे पहला टिप्स दोस्तों, जब भी आप vlog बनाओ तो आपके फेस में एक स्माइल होना चाहिए, और सेकंड नंबर आप काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक लगने चाहिए आपके vlog वीडियो में। होता यह है दोस्तों कि जब कोई नया यूट्यूबर यूट्यूब चैनल ओपन करता है या फिर कोई vlog चैनल ओपन किया है, तो वो जैसे कि इस तरह से vlog कर रहा है स्मार्टफोन से, तो बोलने का जो तरीका होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा लेजी होता है। क्यों पता है? काफ़ी सारे उसमें रीज़न है, लाइक नर्वसनेस का, अच्छे तरीके का एक्सपीरियंस नहीं है नए नए में। लेकिन आप लोगों को ट्राई करना है कि आप जब भी vlog बनाओ तो काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक रहो। लाइक जैसे आप स्टार्ट करते हो hi everyone welcome back to another new vlog, तो इसको आप एकदम इतना एनर्जेटिक होकर बोलो कि लोग आपके वीडियो को देख करके एनर्जेटिक हो जाए। लाइक दोस्तों हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए vlog पे स्वागत है, इस तरह करके मैं बोलता हूँ। अब इसी चीज़ को अगर आप बहुत ज़्यादा लेजी होकर के बोलोगे hi everyone welcome back to another new vlog, नहीं मजा आएगा। आप में एनर्जेटिक, आपके आवाज़ में दम होना चाहिए, बोलने का तरीका अच्छा होना चाहिए, एनर्जेटिक लगना चाहिए। ये दोस्तों सबसे पहला टिप मैंने दिया कि आप जब भी vlogs बनाओ तो आप काफ़ी ज़्यादा ट्राई करो कि आप एनर्जेटिक लगो वीडियो में, ठीक है, एनर्जी आप में होना चाहिए, पहला टिप्स। आप दोस्तों बात करते हैं दूसरे टिप्स की ओर। दूसरा टिप ये है कि काफ़ी सारे लोगों को नर्वसनेस होता है, ठीक है। आप कोई भी वीडियो बनाते हो तो क्या होता है, आपको नर्वसनेस होता है कि भाई पब्लिक प्लेस में, खास करके जब पब्लिक प्लेस में हम लोग vlog बनाते हैं तो लगता है यार वो तो मुझे देख रहा है, वो क्या सोचेगा कि पागल हो गया है, फ़ोन लेकर के क्या क्या बोल रहा है। तो सबसे पहली बात कि नर्वसनेस जो आपको होता है, नर्वस आप होते हो, इस चीज़ को आपको सबसे पहले हटाना होगा। जो आपका हेजिटेशन होता है उस चीज़ को आपको हटाना होगा। आप उसको कैसे हटा सकते हो? आप उसको इस प्रकार का हटा सकते हो, इस प्रकार से। वो देखिए सारा का सारा यहाँ पर आपका माइंड का खेल है। दोस्तों अगर मान लीजिए आप कोई पब्लिक प्लेस में vlog करते हो तो आपको पहले समझना पड़ेगा कि vlog आप जो कर रहे हो वो आपका काम है, और जो पब्लिक देख रहा है वो भी कुछ ना कुछ काम कर रहा है और वो आपको देख रहा है। तो वो जब अपना काम पे फोकस किया हुआ है तो आपको भी अपने काम पे ही फोकस करना है। आपका vlog बनाना, वीडियो बनाना आपका काम है, तो लोग देखे ना देखे उससे हमें क्या फ़र्क पड़ता है। और दोस्तों जब आप कोई नए जगह में पब्लिक प्लेस में जाकर के vlog बना रहे हो तो मान लीजिए कुछ लोग आपको देख रहा है, तो वो लोग आपको पहचानता नहीं है। सबसे पहली बात, सारे अननोन होते हैं, किसी को आप नहीं जानते हो ना वो आपको जानता है। तो मान लीजिए थोड़ी देर के लिए वो अगर आपके देख भी रहा है, मान लीजिए वो हंस भी रहा है, तो कितने देर के लिए, पाँच मिनट दस मिनट, उसके बाद आप अपने घर, वो अपने घर, उससे तो और आपको मिलना है नहीं, तो फिर क्या है का हेजिटेशन। तो इस चीज़ को आपको सबसे पहले रिमूव करना होगा, नर्वस नहीं होना है, हेजिटेशन जो आपका है उसको हटाना पड़ेगा। पब्लिक प्लेस में भी आपको जोर जोर से एनर्जेटिक होकर के ही व्लॉग बनाना होगा। सो ये था दोस्तों दूसरा टिप, ठीक है। अब यहाँ पर थर्ड टिप जो आपका आता है, सबसे इंपॉर्टेंट एक तरह से बोल सकते हो। जब हम लोग नया व्लॉग चैनल ओपन करते हैं, कोई ओपन करता है, तो उसके मन में आप डाउट होता है कि आखिर वीडियो कैसा बनाए। अब दोस्तों आप जब व्लॉग चैनल ओपन किए हो तो आप किसी का ना किसी का व्लॉग देखते हो और उससे इंस्पायर होकर आपने व्लॉग बनाया, आपने व्लॉग चैनल ओपन किया। अब दोस्तों इंस्पायर आप किसी भी यूट्यूबर से हो सकते हो, चाहे वो मेरे से भी आप हो सकते हो, या फिर मान लीजिए कि आपने सौरभ जोशी को देख करके व्लॉग चैनल ओपन किया, तो आप क्या करोगे पता है, सौरभ के जो वीडियोस होते हैं वो डेली लाइफस्टाइल वीडियोस होते हैं, वो जो भी अपने डेली करते हैं वो चीज़ वो व्लॉग में डाल देते हैं। तो अगर मान लीजिए कि ये सिर्फ जस्ट कुछ भी नहीं किया उस दिन, सिर्फ अपने घर में ही व्लॉग स्टार्ट किया, थोड़ा बहुत गार्डन गया घूमने के लिए, घर आया, घर में मम्मी ने चावल दावल बनाया, खाया पिया, सो गया, व्लॉग कंप्लीट, सात से आठ मिनट का वीडियो सुबह अपलोड हो गया, पाँच मिलियन व्यू आ गया। तो आप लोगों को काफ़ी सारे लोग इनसे इंस्पायर्ड होकर के लगता है कि इनके जैसा व्लॉग बनाओगे तो आपका भी वीडियो में इतना व्यू आएगा या फिर आपका वीडियो में अच्छा व्यू आएगा। जरूरी नहीं पाँच मिलियन, मान लीजिए पाँच हज़ार भी आ जाए तो बहुत है। सौरभ भाई अगर डेली लाइफस्टाइल व्लॉग बना रहा है या फिर अगर मैं भी बना रहा हूँ तो हमारे वीडियोज़ में व्यूज़ आएगा। पता है क्यों? क्योंकि हम लोग ऑलरेडी फेमस है, हमारा एक ऑलरेडी फेस वैल्यू बना हुआ है। बट अगर आप एक नए यूट्यूबर हो, आपका कोई भी फेस वैल्यू नहीं है, आप पॉपुलर नहीं हो, फेमस नहीं हो, तो आप जो जैसे सौरभ वीडियो बनाता है, अगर आप वैसा वीडियो बनाओगे तो व्यूज़ नहीं आएगा। आखिर दोस्तों लोग आप दिन भर में क्या कर रहे हो नहीं कर रहे हो, आपके लाइफस्टाइल को देखने में आखिर लोग इंटरेस्ट क्यों लेगा, एक रीजन बता दो आप, नहीं लेगा। तो यहाँ पर अब बात आता है कि आपको वीडियो कैसा बनाना है। सबसे पहली बात, आपको वीडियो दोस्तों बनाना है नया नया। अगर आपने व्लॉग चैनल ओपन किया तो आप ट्राई करो कि कुछ फेमस प्लेस होता है, आप जिस भी एरिया में रहते हो कुछ फेमस प्लेस होगा जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस होता है, लाइक कोई हिल हो गया, ठीक है, कोई टेम्पल हो गया, कोई मार्केट हो गया, कोई मेला हो गया, गांव में मेला काफ़ी होता है। तो काफ़ी सारे कुछ फेमस चीज़ होगा जो आपके एरिया में है, जहां आप रहते हो, वो चीज़ आपको ही पता है। अब मान लीजिए कि आपको लगता है कि उस वाले फेमस जगह का मैं वीडियो बनाऊंगा तो वायरल नहीं होगा, लेकिन नहीं, वायरल होता है। दोस्तों मैं बता दूं, अगर आप जिस भी जगह से वीडियो बनाते हो, जिस जगह का वीडियो बनाते हो ना, उस जगह के लोग ज़्यादा उस वीडियो को देखता है। आप बोलोगे ये कैसे? मान लीजिए कि मैं धनबाद में रहता हूँ तो धनबाद में हमारा एक रेलवे स्टेशन है, ठीक है, तो धनबाद रेलवे स्टेशन को धनबाद वाले सब देखे हैं, सब कोई जानते हैं कि धनबाद का रेलवे स्टेशन कैसा है। लेकिन अगर धनबाद रेलवे स्टेशन का मैं वीडियो बनाऊं तो धनबाद वाले ज़्यादा इस वीडियो को देखेंगे। ये हो जाता है क्योंकि मान लीजिए कि धनबाद के कोई ऑडियंस के पास कोई यूट्यूबर जब है, मान लीजिए कोई मतलब व्यूअर है जो यूट्यूब चला रहा है, उसके पास वो वीडियो गया धनबाद रेलवे स्टेशन, मेरा वीडियो चला गया, तो उसे लगेगा अरे ये धनबाद का किसने वीडियो डाला है, देखिए जरा खोल करके। तो यहाँ पर क्यूरियोसिटी बढ़ जाता है उस वीडियो को ओपन करने का। तो आप लोगों को लगता है कि हम जिस फेमस प्लेस का वीडियो बना रहे हो वो तो ऑलरेडी सब कोई जानता है, सब कोई देखा हुआ, नहीं देखेगा। नहीं, ऐसा नहीं होता। आप जिस भी जगह का वीडियो बना रहे हो ना, उस जगह के लोग ज़्यादा वीडियो को देखते हैं। आज दोस्तों, आज के डेट पे सबसे ज़्यादा अगर मुझे लोग पहचानते हैं तो वो मेरे धनबाद एरिया में मुझे ज़्यादा पहचानते हैं, मेरे झारखंड स्टेट से मुझे ज़्यादा लोग पहचानते हैं। क्यों? क्योंकि झारखंड से, धनबाद से ज़्यादा वीडियोज़ मैंने अपलोड किए हैं। मैंने धनबाद से रिलेटेड इतने सारे वीडियोज़ अपलोड किए हैं कि लोग काफ़ी ज़्यादा देखे हैं, धीरे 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 लोग पहचानने लगे। तो ये एक रीज़न है। तो आपको क्या करना है, स्टार्टिंग डेज में आपको कुछ फेमस प्लेस होता है अपने एरिया में, चाहे वो हिल स्टेशन हो गया, टेम्पल हो गया, कोई मंदिर हो गया, कोई मार्केट हो गया, कोई मेला हो गया, इस प्रकार का काफ़ी सारा चीज़ होता है, उससे रिलेटेड आपको ब्लॉग बनाने का ट्राई करना है, तब आपका वीडियो वायरल होने की संभावना बनती है। साथ ही दोस्तों और एक, एक और चीज़ करना है। क्या चीज़ करना है, कोई ट्रेंडिंग अगर टॉपिक चलता है तो उस पर रिलेटेड आप अपने ब्लॉग पे उसको थोड़ा सा एक मिनट के लिए कहीं पे भी इंक्लूड कर सकते हो। अब ये कैसे कर सकते हो, लाइक मान लीजिए अभी कुछ दिन पहले टिकटॉक वर्सेस यूट्यूब चल रहा था, ठीक है, एक कंट्रोवर्सी चल रहा था, तो ये एक ट्रेंडिंग टॉपिक था। या फिर इसको छोड़ो, हटा, इसको हटा देते हैं। एक और ऑप्शन देते हैं अग्निपथ योजना, अभी जो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, आप लोगों को पता होगा आर्मी का जो नया रूल आया है, ये अभी ट्रेंडिंग में है। अगर इस टाइटल पे आप वीडियो बनाते हो ना तो आपका वीडियो वायरल होने की संभावना बढ़ जाती है। तो करना क्या है कि मान लीजिए आपने किसी कोई एक लाइफस्टाइल ब्लॉग आप बना रहे हो, ठीक है, सुबह का शाम का आपने एक ब्लॉग बनाया, उसी ब्लॉग में एक मिनट आप कहीं पे इस वाले से रिलेटेड कुछ बात कर लो कि दोस्तों अभी देश का हालत काफ़ी ख़राब है, अभी स्टूडेंट लोग काफ़ी ज़्यादा आंदोलन कर रहे हैं, ये एक नया ये आया है, एक मिनट का आपने बोल दिया। बोलने के बाद आप टाइटल में इसको यूज कर सकते हो कि अग्निपथ योजना से लोग नाखुश है, या फिर कुछ भी टाइटल लगा दिया, थंबनेल में भी थोड़ा सा लगा दिया अग्निपथ योजना, डाल दिया वीडियो। आठ दस मिनट का अगर आपका वीडियो है, एक मिनट इससे रिलेटेड बात कर लिया, बाकी आपका लाइफस्टाइल ब्लॉग रह गया। तो ब्लॉग में भी आप ट्रेंडिंग टॉपिक को भी अटैच कर सकते हो, इंक्लूड कर सकते हो। ये सब टिप्स कोई भी यूट्यूबर नहीं देता है। I hope आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है और बहुत कुछ आपको सीखने को मिल रहा है वीडियो से। ये चीज़ अगर आप करते हो तो आपका वीडियो वायरल होने की संभावना बढ़ जाती है। तो ये हो गया दोस्तों आपका तीसरा या चौथा टिप्स एक तरह से मान लो। अब दोस्तों जब आप व्लॉग बनाओगे, ठीक है, ये भी एक टिप्स है कि जब आप व्लॉग बनाते हो तो कुछ कुछ सिनेमेटिक शॉट भी लिया करो। सिनेमेटिक शॉट किसको बोलते हैं? जैसे बी रोल्स हो गया, कुछ कुछ सिनेमेटिक शॉट हो गया। लाइक मान लीजिए कि एक मंदिर है, ठीक है, अब इस मंदिर का आपने क्या किया कि मंदिर पे आप इसका सिनेमेटिक शॉट लेना है मंदिर का, तो सामने से एक बार गया इस तरह करके पीछे कर लिया स्लो मो में, ठीक है, एक बार दूर से सामने कर लिया, एक बार ऐसे 360 डिग्री घुमा लिया।
ठीक है, एक बार ऐसे कर लिया, एक बार ऐसे कर लिया, और उसी को स्लोमो करके थोड़ा सा बैकग्राउंड म्यूजिक अगर आप अच्छा सा लगा दोगे तो उसको बोलते हैं सिनेमेटिक शॉट्स। और वो आप अपने vlogs में थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं पे यूज किया करो, जिससे क्या होता है पता है, आपका vlog अट्रैक्टिव लगता है, इंटरेस्टिंग लगता है। तो ये भी काम आपको करना है, अपने vlog में आपको सिनेमेटिक शॉट्स भी कुछ कुछ यूज करना है, जिससे आपका वीडियो इंटरेस्टिंग बनेगा। अब दोस्तों जब आपका vlog पूरा शूट हो गया, अभी तक सिर्फ शूट का ही बात हो रहा था, अब आता है एडिटिंग वाला पार्ट। अब आपको एडिटिंग टाइम पे भी काफ़ी सारी चीज़ें करनी है जिससे आपका वीडियो वायरल हो सकता है। एडिटिंग टाइम पे सबसे पहली बात कि आप जिस जो भी vlog बनाएं उसमें एक स्टोरी लाइन होना चाहिए, ठीक है। स्टोरी लाइन किसको बोलते हैं? स्टोरी लाइन का मतलब ये है कि आपका vlog कहीं से स्टार्ट होगा और कहीं पे जाके ख़त्म होगा। ऐसा नहीं कि कहीं से कहीं चल गया, कहीं से कहीं चल गया, नहीं। आपने घर से अपना मान लीजिए हाउस, अपने घर से vlog को स्टार्ट किया और स्टार्ट करते हुए आपने बोला कि मैं आज यहाँ पे जा रहा हूँ, फिर आपने कुछ रोड का शॉट्स लिया, फिर उस जगह का शॉट्स लिया, फिर घर आया और फिर उसको एंड किया कि दोस्तों I hope आप लोग को आज का ये vlog पसंद आई है, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो ये हो गया एक स्टोरी लाइन क्रिएट हो गया, इसको बोलते हैं vlog. शुरू होगा, ख़त्म भी होगा, कहीं से कहीं नहीं होगा। तो इस तरह का पहले तो आपको स्टोरी लाइन क्रिएट करना है। उसके बाद आपके पूरे vlog में जो आपको लगेगा कि हाँ इंपॉर्टेंट पार्ट्स है, जो कि देखने में मज़ा आ रहा है, इंटरेस्टिंग पार्ट्स है, उन पार्ट्स को आपके vlog के स्टार्टिंग में ही 15 से 20 सेकंड से या 30 सेकंड तक आपको लगा देना है, जिससे आपका vlog इंटरेस्टिंग हो जाता है। ये चीज़ मैं आप लोगों को एग्जांपल के थ्रू दिखाना चाहूँगा। ये दोस्तों मेरा है vlog चैनल जो कि है 8 लाख सब्सक्राइबर। तो यहाँ पर देखिए, जैसे मैंने बनाया था रोने का एक्ट हमसे नहीं होगा, ये मैंने एक म्यूजिक वीडियो बनाया था, उसका बीटीएस अपलोड किया था, ठीक है। अब इसको मैं अगर शुरू से मैं आपको दिखाऊँ ना, तो ये देखना कि स्टार्टिंग में मैंने कुछ इंटरेस्टिंग पार्ट्स को मैंने पहले लगाया है, ठीक है। ये देखिए,
यहाँ पे देखिए कलर पाउडर नहीं क्या था, फूड पाउडर, यहाँ पे खून बन रहा है।
ये देखिए अभी खून का प्रिपरेशन चल रहा है।
थोड़ा जोर से, इतना देर लगा।
ड्रोन तो बाद में उड़ेगा, जब तुम्हारे पास रहेंगे ना तब वो उड़ के चलेगा। मर गए बढ़ने का थोड़ी ना।
काहे लिया रहो एक्टिंग तो बढ़ा रहे, रोने वोने नहीं सकेंगे रे बाबा, एक्ट नहीं हो पाएगा मेरा से उतना। हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए vlog पे स्वागत है। सो दोस्तों।
तो 20 से 25 सेकंड आपने देखा कि स्टार्टिंग में ही कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट, जो इंटरेस्टिंग पार्ट था उसको मैंने इंक्लूड किया, उसके बाद vlog स्टार्ट हुआ। तो ये चीज़ दोस्तों आपको अपने vlog पे भी ध्यान देना है, जिससे आपका एडिटिंग टाइम में क्या होगा कि आपका वीडियो इंटरेस्टिंग बनेगा, लोग क्या होगा कि हाइप क्रिएट होगा। इससे क्या होता है, हाइप क्रिएट होता है, जिससे लोग सोचेगा कि वो वाला पार्ट कब आएगा वीडियो में, वो वाला पार्ट कब आएगा। इस तरह करते करते आपका पूरा vlog ही देख लेगा। तो ये हो गया दोस्तों, आपको एडिटिंग टाइम पे ध्यान देना है। उसके बाद मेन एक और इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो है बीजीएम, इसको बोलते हैं बैकग्राउंड म्यूजिक। आपके ब्लॉग में बैकग्राउंड म्यूजिक काफ़ी ज़्यादा रोल निभाता है आपका ब्लॉग इंटरेस्टिंग बनाने में। आपका जितना अच्छा बैकग्राउंड म्यूजिक रहेगा उतना अच्छा आपका ब्लॉग लगेगा देखने में। अब बैकग्राउंड म्यूजिक आपको सिचुएशन हिसाब से ऐड करना होता है। मान लीजिए कोई धार्मिक स्थल पे जा रहे हो तो आपका बैकग्राउंड म्यूजिक भी थोड़ा धार्मिक टाइप का होना चाहिए। अगर आप मान लीजिए कहीं पे इंजॉय कर रहे हो तो इंजॉइंग टाइप का आपका बैकग्राउंड म्यूजिक होना चाहिए। अगर मान लीजिए आप कहीं पे सैड व्लॉग बना रहे हो जहाँ पर आप सैड हो, इमोशनल हो, तो आपका म्यूजिक भी सैड इमोशनल टाइप का होना चाहिए। तो बैकग्राउंड म्यूजिक आपको काफ़ी ज़्यादा मैटर कर जाता है। बैकग्राउंड म्यूजिक आपको मिल जाएगा एन सी एस लिख के यूट्यूब पर सर्च करो, आपको काफ़ी सारे जो है इसका एन सी एस चैनल से आप किसी भी म्यूजिक को यूज कर सकते हो, इसमें कोई भी कॉपीराइट नहीं आता है। तो इसमें आप लोग देख सकते हो काफ़ी सारे म्यूजिक है जिसको आप अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हो। तो ये हो गया दोस्तों बैकग्राउंड म्यूजिक आपको लगाना है अच्छा से चूज करके, जिससे आपका ब्लॉग इंटरेस्टिंग लगे। तो दोस्तों मैंने क्या क्या बताया, बहुत कुछ बताया। फर्स्ट में बताया एनर्जेटिक होकर आपको वीडियो बनाना है, बैकग्राउंड म्यूजिक अच्छा से लगाना है, स्टोरी लाइन क्रिएट करना है, स्टार्टिंग में आपको कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स को इंक्लूड करना है, साथ ही आप टाइटल में जो है ट्रेंडिंग टॉपिक्स को भी फाइंड कर सकते हो या फिर कोई अच्छा अच्छा प्लेस में जाकर के vlogs बनाओ। I hope आज की इस वीडियो से आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा कुछ सीखने को मिला। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब भी कर लेना। चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।